स्वामी नारायन, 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 स्वामी नाराय स्यामाम सितम विभुजमे वच्यतूर भुजम्च वांभप्ति दर्मतन्यम सरणम प्रप्प्ति बोलो स्वामी नारायन भगवान अजनी वात धुन्दू कारिनो इतियास गम्मे तेवा पाप होई परन्तो स्रद्धा सहीद पस्चाता पूर्व कथा सांब्डवा मावे तथा यहों नीड़े करे कि आ कथा सांब्ड़या कशी हो मारा जीवन मा कदी पन पाप नहीं करू तो अवश्य ते व्यक्तिना पाप बड़ीने बस्मत ही जाएस ते वीशे दुंदुकारीनो प्रसंग पती चमतकारी छे कारण के तेने तो प्रेतना देमा रहिने पन जो कथा सांब्ड़ी तो तेनो मोक्ष थयो तो तेनी कथा आ प्रमाने छे भाग्वत जीमायनो मैमा लखेल छे तंदुकारीनो वितियास लखे छे के तोंग बदरा नदीना कीना रहिए अनुपम नगरमा धर्मनिष्ठ ने धन्वान आत्मदेव नामना पवित्र ब्रामन रेता आता तेमने पूत्रा नातो तेना काने तेवो जंगलमा गया पूत्र मेडवानना विचारो करता करता एक तड़ावने काठे जाड़नी छे लेठा ते समय एक सन्यासी पाई पिवा अगया तेवो जोयने आत्मदेव तेवो आगर गडवा लगया अने पूत्र इचानी मांगनी करी तेथी सन्यासी आत्मदेवना बाल सामू जोयने कईउ तारा प्रारग मा साथ जनम सुधी पूत्र न थी तेरे आत्मदेव क्यवा लागयो अरे अरे मारे पूत्र नहीं थाए तेना काणे मने मर्या पछी पींडदान नहीं मुड़े अने पींडदान नहीं मड़े तेना काणे मुक्ति पन नहीं थाए मापुरूसो समझावे छे के लोट ना पींड़ी थी काए मोक्ष मड़तो न थी साचू पींडदान तो एज छे के आ दे रूपी पींड़ने भगवाननी भक्ति मा जोड़ी देवो आ दे वड़े धर्मनु आचरण करवू तथा परोक्कार्मा आ देने गसी नाको एज साचू पींड़ दान चे मौनाकार्णे आत्मदेवने एवविचारावे छे के पुत्रविना मारो मोक्ष नहीं थाए तेथी सन्यासी ने केवा लागिया के मुनी मारा प्रारदमा गमेते लख्यों परन्तों संतों लेखों पर मेख मारी सके छे माटे तमो मने पुत्र था एवा असिर्वा धापू नहीं तरू आत्मदेवा करिश पछी सन्यासी बोलवा लागिया के ब्रामा आत्म हत्या मान पाव छे तू पुत्र नो मो छोड़ी मोक्ष नी चिन्ताकर संसार नी आसरती छोड़ी त्यागी बनी जा तेमाज परम सुख रहेलू छो सन्यासे सर्वथा सुखाम पुर्वकार मां हंग राजाने पुत्र होवा थी तेवन खुब दुख थाईवा दू माटे तू पुत्र ही चाम त्याग करी मोक्ष माटे ना प्रयत्नकर तेदी तारों मनुश्य जन्मर सफड धरीला सन्यासिनों उग्देवस आत्म देवने पड्यों नहीं तेथी काई मान्यों नहीं तेथी तेवने एक पुड आपीने कयूके तारी पत्नी ने आपड कुखावई देजे तेथी तारे पुत्र थसे खड लेने आत्म देवन गेर आव्या तेनी पत्नी धुनली ने फड्यों ने कयूके तुआ फड खाई जजे तेथी तारे पुत्र थसे परंतु तेने ते फड न खादू और तेनी ग्वहें ना कयवाती गाई ने खवड आवी देजे दुद्धली सदाचारी इन चे तेने कुत्र जोईतो न थी तेतो वंदिया रेवा माजु सोख मानें चे येथी येने फड खादू नहीं परंतु आत्मदेवने चेतरवा माटे पेटे तांसडु बांधी ने गर्बवती स्त्रियों नी जेम रेवा लगी अने तेनी बेनने रूपिया आपी ने तेनो पुत्र लेवाननों नकी कल गाई ने फड खावळावियोतू तेती नव मैना पुरा थता गाई ने बाड़क नो जन्वा थयो ते बाड़क ना कान गाई ना जेवा छे तेती तेनो नाम पड़ियों गो करना बीजी बाजू धुंदली नी बेन ने अपन बाड़क जन्व छे एती रात्री ना समय थूपी रीते रूपी आपी ने धुंदली येते बाड़क ने तेड़ावी तो तनी पासे राख्यो सवार्थता पेटेज तासलू छोडी इवी जाहरात करी के मारेतियां बाड़क जन् आवाद सांबी आत्वदेव राजी थे आने बाड़क नो नाम धुंदु कारी पाड़िए त्यार पछी गोक करणे वीचार करियो आप आपी बेड़ों रैस तो तेनो कुष्ण मन्ने पन लाग से माटे तेनो त्याक करी दवो आँ मीचारे ने तेवो तिल्थाटन करवा जेता रिया बाड़क मोटा थाई छे फड़माथी थेल बाड़क गोकर्ण धार्मिक थया छे अने धुंदु कारी डुष्ट थयो छे ते ब्रामण ना धर्म छोडी ने दार्म मास अने व्यभीचार अगेरे पापो करे छे आवा पाप करतो होतो तेथी आत्म देवे पुत्र आशक्ती छोडी दिदी छे पछी गोकर्ण ना उपद्यस्ति गर्णो त्याग करी वन्मा जई अने भजन करी अन्ते मोक्ष ने पामे छे त्यार पशी गोकर्ण विचार करें कि आ धुंदुकारी पापी बेड़ों रैस तो तेनो कुषम मने पन लाग से माटे तेनो त्याग करी दो आम विचारी ने तेवो तिर्थाटन करवा जता रेया पशी दुंदुकारी ए छूट थी गर नी तमाम संपती विचार मा वापरी नाखी छे वदारे दान मेड़ाव माटे पोतानी माता दुंदली ने पन मारी नाखी छे उत्र दुख थी कंटाडी ले दुंदली उवामा पड़ी ने म्रुत्यू पामी पशी पेलो वेश्यावने गरमा लावियो छे तेवनी इच्छाव पूर्ण करवा राजा ने त्यांती अड़ड़क दन लावियो छे त्यार बाद बदी वेश्याव विचार करेवो कि आ पकड़ाई जसे तो राजा आपड़ने पन फासी ये चड़ाव से अने दन पौन लाई जसे माटे आने मारी नाखी आरी ते नीड़ै करी रातरी ये धुंदुकारी ने बलंग साथे बांदी मुकमा गरम कोल्षा ना अंगारा नाखी गुंगड़ावी ने मारी नाखियो अची दन लाईने वेश्याव बदी जती रही छे आब आजु तुंदुकारी नों मृत्यु थता ए भ्यंकर प्रेत बन्यों जे वात नों विजो भाग पावतिकाले जय स्रे स्वामी नर्या